Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। बज़ाहिर तो ये लगता है कि दुनिया एक बार फिर से तैयारी कर रही है कि कोरोना के बाद की सूरत हाल में कैसे अपने लॉकडाउन को, शटडाउन को ख़त्म किया जाए। लेकिन साथ साथ ये बहस भी उठ रही है कि क्या ये लॉकडाउन का ख़त्म होना या शटडाउन का ख़त्म होना कोई परमानेंट सूरत है या फिर ये मुख्तलिफ़ फेजेज़ में बात चलेगी। अमेरिका में, भारत में, पाकिस्तान में, साउथ ईस्ट एशिया में, यूरोप में सभी मुतफ़क्किर हैं कि आफ्टर ऑल कोरोना से बाहर कैसे निकला जा सकता है। मगर Coronavirus Pandemic जो है ये एक हकीकत है और बहुत ही बड़ी वबा है। लेकिन इसने बहुत सारी बहसों को, बहुत सारी ख़बरों को, बहुत सारी परेशानियों को जन्म दिया और हमने सिर्फ दो महीने के शॉर्ट टाइम स्पैन में देखा कि बिफोर कोरोना यानी बीसी जिसको कहते हैं आजकल की नई पेरोडी इस्तिलाह में, और एसी आफ्टर कोरोना की सिचुएशन क्या होगी। क्या हम वाकई ही आफ्टर कोरोना की हालत में जा सकेंगे? रियल आफ्टर कोरोना यानी जब हम कह सकें कि अब कोरोना भी एक रेगुलर फ्लू है और हम इसकी परवाह नहीं करते, वैक्सीन अवेलेबल है, दवाइयाँ अवेलेबल हैं, क्या वो सूरत हाल आ सकेगी? मेरा ये कहना है कि यकीनन वो सूरत हाल आएगी और शायद को बहुत देर ना लगे, मगर हमारे आज के फास्ट पेस ज़माने में अब सिर्फ महीने या साल ही नहीं गिने जाते, बल्कि दिन और घंटे भी गिने जाते हैं। हम सोशल मीडिया पे बैठे ये तवक्को करते हैं कि कोई चुटकी बजाकर दवाई ईजाद कर दे, कोई एकदम से ट्वीट करके ये बता दे कि वैक्सीन दरियाफ्त हो गई है। हम सब बेताबी से इंतज़ार कर रहे हैं और जल्दबाजी में हैं, क्योंकि आज का ज़माना ही फास्ट पेस का ज़माना है। लेकिन बात यह है कि आफ्टर कोरोना की सिचुएशन अगर कुछ महीनों बाद और अगर मुकम्मल तौर पर काबू होने के एक साल बाद भी आ जाए तो मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि ये इंसानियत के लिए खुशकिस्मती की बात है। अब हम आते हैं कोरोना की ताज़ा सूरत हाल की तरफ। दुनिया में इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ 28 अप्रैल Eastern Standard Time, Toronto New York के स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक रात 9 बजे, तो इस वक्त तीन मिलियन से ज़्यादा केसेस दुनिया में कोरोना वायरस के पॉजिटिव सामने आ चुके हैं और दो लाख सोलह हज़ार नौ सौ तीस डेथ्स जो हैं वो कंफर्म हो चुकी हैं। अमेरिका में कुछ रियासतों ने ओपनिंग का सिलसिला शुरू कर दिया। जॉर्जिया ने पहल की। जॉर्जिया स्टेट ने कहा कि आप अपने बार्बर शॉप्स खोल लें, आप जिम्स खोल लें। उन्होंने कहा कि हम आपको अपने बिजनेसेस खोलने पर पाबंद नहीं कर रहे, लेकिन ये कह रहे हैं कि आपके पास ऑप्शन है कि आप अपने कारोबार खोल लें, इकॉनमी शुरू हो जाए। अब टेक्सास के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने भी कह दिया कि हम भी इस फ्राइडे से ये दावत दे रहे हैं 29 मिलियन टेक्सन्स को जो रियासत टेक्सास में रहते हैं वो भी अपने कारोबार खोल लें। और उनका भी यही कहना है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर का कि हम ये नहीं कहते कि आप पर कोई पाबंदी है कि आप खोलें, लेकिन अगर आप कारोबार में वापस आना चाहते हैं तो आ जाएं। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने आज ही अमेरिकन मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि अगर लोग ग्रॉसरी स्टोर्स जा सकते हैं, जो उनका कहना है कि हर शख्स हफ्ते में एक बार तो ग्रॉसरी स्टोर ज़रूर जाता है, जो नहीं भी जाता, जिसके लिए कोई सौदा सलफ लेकर आता है, तब भी उसका इंटरेक्शन उस सौदा सलफ लेकर आने वाले से या डिलीवरी देने वाले से तो है। तो उनका ये कहना है कि अगर सभी लोग एक दूसरे से एक्सपोज हो रहे हैं तो फिर कारोबार खोलने में क्या हर्ज है। मुझे याद पड़ता है कि जब मिड मार्च में यहाँ कनाडा में, अमेरिका में और फिर भारत में और फिर पूरी दुनिया में जब ये शट डाउन और लॉकडाउन्स की कॉल्स दी गई हेड ऑफ स्टेट्स की तरफ से या अपनी अपनी रियासतों की तरफ से या सूबों की तरफ से, तो ये बहस थी कि क्या ये अमल कब तक चलेगा। मिड मार्च से आज 28 फरवरी तक तकरीबन डेढ़ महीना हुआ है और इस डेढ़ महीने में हमने कैजुअल्टीज़, कंफर्म केसेस बहुत तेज़ी से ऊपर जाते देखे, बहुत तेज़ी से ऊपर जाते देखे। ये बीमारी जिसकी खबर आ, चुपके चुपके से चीन से आई दिसंबर 2019 में, जिसकी वजह से इसको कोविड 19 भी कहते हैं इस वायरस को। तो ये अंदाज़ा नहीं था कि ये दुनिया में इतनी तेज़ी से फैलेगा। जनवरी में अमेरिका ने कुछ मेजरमेंट्स लेना शुरू की और सदर ट्रंप ने चीन से आने वाली फ़्लाइट्स को बैन करने का सिलसिला शुरू किया। कनाडा में अलार्मिंग सिग्नल्स बजना शुरू हुए, भारत में, पाकिस्तान में, दुनिया भर में। मुझे वो याद है बच्चों का केस जो सामने आया फरवरी में पाकिस्तान के स्टूडेंट्स थे जो चीन के सूबा वुहान में स्टक थे, उनको वापस लाने के लिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि वो वुहान में ज़्यादा सेफ़ है, उनको हम पाकिस्तान नहीं लाते। उस पर भी बहुत शोरो गुल मचा और फिर भारत ने अपने तैयारे वुहान भी भेजे और जहाँ जहाँ भारतीय फंसे हुए थे वहाँ से जहाँ जहाँ से वो वापस ला सकते थे लाए, वो भी एक साउथ एशिया में बहस छिड़ी। ये सब जनवरी फरवरी की बातें और फिर मार्च के पहले हफ्ते से दूसरे हफ्ते तक ये सिलसिला तेज़ी से आगे बढ़ा। इस सिलसिले में बहुत सारी बातें हैं जो मैं आज आपसे करना चाहता हूँ। पहले मैं आपको कुछ अदाद शुमार दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले हम जो वर्ल्ड वाइड सिचुएशन है वो देखना चाहेंगे कुछ दिनों से अब तक की। आप स्क्रीनशॉट देख रहे हैं, अप्रैल 17 को, यानी जब तक Coronavirus Pandemic दुनिया में बहुत बुरी तरह फैल चुका था, अप्रैल 17 को दो मिलियन दो लाख सोलह हज़ार दो सौ अट्ठाईस कंफर्म केसेस सामने आए थे और एक लाख इक्यावन हज़ार डेथ्स रिपोर्ट की गई थी। और अप्रैल 28 तक, यानी 11-12 दिन में ये दो मिलियन दो लाख सोलह हज़ार से बढ़कर जो कंफर्म केसेस हैं वो तीन मिलियन एक लाख तेरह हज़ार चार सौ सैंतालीस हैं और डेथ्स एक लाख इक्यावन हज़ार से बढ़कर दो लाख सोलह हज़ार नौ सौ तीस हैं। ईस्टर्न स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक अप्रैल 28 की रात 9 बजे तक सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव जो कंट्री है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है। 17 अप्रैल को वहाँ पर डेथ्स जो रिपोर्ट्स की गई उनके नंबर थे 36,501 और आज अप्रैल 28 को है 58,197। अप्रैल के पहले और दूसरे हफ्ते में अमेरिका में एक तरह से प्रेडिक्शन की गई थी कि अमेरिका में एक से डेढ़ लाख डेथ्स हो सकती हैं। फिर जो ग्राफ हमारे सामने आया उसमें ये कहा गया कि 60 से सत्तर हज़ार डेथ्स हो, हो सकती हैं, यानी कम होंगी जितनी प्रेडिक्ट की जा सकती थी। मगर आज अप्रैल 28 को ऑलमोस्ट एट सिक्सटी थाउजेंड को टच कर रहा है, यानी fifty eight thousand one hundred ninety seven. अगरचे डेथ रेट जो है वो नीचे जा रहा है गुज़श्ता कुछ दिनों से, और जो कंफर्म केसेस के जो एडमिशन्स टू हॉस्पिटल्स हैं वो भी कम जा रहा है, लेकिन फिर भी लगता है कि ये फिगर्स आसानी से सेवेंटी थाउजेंड को अमेरिका में ही ये टच कर सकते हैं। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि स्पेन में जो सूरत हाल है वो इस वक्त तेईस हज़ार आठ सौ बाईस डेथ्स रिपोर्ट हो चुकी हैं और सत्रह अप्रैल को बीस हज़ार थी, यानी सत्रह अप्रैल से अब तक तेईस हज़ार आठ सौ बाईस यानी तीन हज़ार आठ सौ बाईस ज़्यादा हुई हैं। अगर वो जिस तरह का ग्राफ पहले तेज़ी से ऊपर जा रहा था उस तेज़ी से नहीं गया। इसमें सत्रह अप्रैल के बाद पच्चीस अप्रैल का भी है नंबर, आप देख सकते हैं। हर जो इफ़ेक्टेड कंट्रीज़ हैं, मोस्ट इफ़ेक्टेड कंट्रीज़ जो हम आपको स्क्रीनशॉट्स पर दिखा रहे हैं। फिर सताईस अप्रैल के नंबर हैं, फिर अट्ठाईस अप्रैल के नंबर हैं। इटली में जो चाइना के बाद सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव कंट्री हुआ, जिसकी ख़बरें बनी और वो बहुत होलनाक मनाज़िर दुनिया ने देखे इटली से, क्योंकि इटली यूरोपियन वर्ल्ड में या चीन से बाहर सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला मुल्क था। और जैसे यूँ समझ आ रहा था कि इटली के हॉस्पिटल्स को, इटली के हेल्थ केयर सेंटर्स को, सीनियर होम्स को, किसी को शुरू में समझ ही नहीं आ रही थी कि इसको किस तरह कंट्रोल किया जाए, लेकिन उन्होंने बहुत मेहनत से इसको कंट्रोल किया और अब नंबर नीचे जा रहे हैं। आ, अब वहाँ पे सताईस हज़ार पाँच सौ साठ के करीब डेथ रिपोर्ट्स की जा रही हैं इटली में। स्पेन में नंबर गिर रहे हैं, वहाँ तेईस हज़ार आठ सौ बाईस हैं। जर्मनी में इफ़ेक्टेड केसेस यानी कंफर्म केसेस तो काफ़ी हैं, एक लाख साठ हज़ार के करीब हैं, मगर डेथ्स छः हज़ार तीन सौ चौदह हैं। फ्रांस भी बहुत ज़्यादा मुतासर होने वाला कंट्री है, जहां तेईस हज़ार से ज़्यादा डेथ्स बताई जा रही हैं, और यूनाइटेड किंगडम यूके में करीब इक्कीस हज़ार छः सौ अठहत्तर के करीब डेथ्स हैं। चीन जहां से ये मर्ज शुरू हुआ, उसका ये कहना है कि हमारे पास चार हज़ार छः सौ बयालीस डेथ्स हैं अब तक, और जो अफेक्टेड केसेस थे वो कोई एटी फाइव थाउजेंड के करीब हैं। मगर अमेरिका का कहना है कि चीन में जो नंबर हैं वो शायद पचास गुना ज़्यादा हैं। बहुत अहम यहाँ पर बातचीत अमेरिका में चल रही है। अमेरिका में आलमोस्ट हर दूसरे रोज़ सदर ट्रंप और अमेरिकन सेनेटर्स इस पे वावेला मचा रहे हैं। उनका ये कहना है कि चीन ने हमारे साथ दगा किया, पूरी दुनिया के साथ दगा किया, हमें सही नंबर नहीं बताए। कल तो सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने यहाँ तक कह दिया कि वो एक जुडिशल कमेटी जिसका वो चेयरमैन है, वह उसके ज़रिए इन्वेस्टिगेशन होंगी। सदर ट्रंप ने भी इन्वेस्टिगेशन की बात की और उन्होंने कहा कि चीन के लिए बहुत सख्त कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। लिंडसे ग्राहम ने यहाँ तक कहा कि चीन के बारे में अगर ये बातें साबित हो गई कि उसने अगर हमारे साथ तआवुन ना किया इन्वेस्टिगेशन इस वायरस के सिलसिला में कि कहाँ से शुरू हुआ था, तो हम बहुत सख्ती से के साथ निपटेंगे। उनका ये भी कहना था कि चीन की जो वेट मार्केट्स हैं जहाँ पर बेट, मंकीज़ और इस तरह के मीट बिकता है, इसको बंद होना चाहिए। तीसरा, उन्होंने हांगकांग में जो डेमोक्रेटिक एक्टिविस्ट हैं, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, उनकी रिलीज़ की बात की। उन्होंने कहा अगर इन तीनों बातों पर अमल ना हुआ तो हम सख्ती के साथ चीन से निपटेंगे। सदर ट्रंप भी ये बातें कर रहे हैं और सदर ट्रंप इस सिलसिला में डेमोक्रेट्स और डेमोक्रेट्स के हामी मीडिया को भी बार बार चैलेंज दे रहे हैं कि आप चीन को एक फ्री पास देते रहे हैं। और सदर ट्रंप बार बार इस बात को कोट करते हैं कि नैन्सी पेलोसी ने फरवरी के आखिरी हफ्ते में ये कहा कि आओ सब आओ, चाइना टाउन आओ, और उन्होंने ये कहा कि वो किसी किस्म के शट डाउन या लॉकडाउन के हक में नहीं थी। यहाँ पर नाज़रीन मैं अपनी कमेंट्री भी देना चाहूँगा। बहुत दिलचस्प सूरत हाल है दुनिया में। जब हमने कनाडा में देखा, जब हमने भारत में भी हत्ता कि ये मामला हुआ, जब भी कंजर्वेटिव पार्टीज़ ने अमेरिका, कनाडा या भारत में, चाहे वो पावर में हो चाहे वो पावर से बाहर हों, जब ये कॉल दी कि चीन के आ, साथ इन्वेस्टिगेशन की खुलकर बात की जाए, तो जो लिबरल मीडिया था, लिबरल हुकूमतें या लिबरल अपोजिशन थी, जैसा कि अमेरिका में लिबरल अपोजिशन है, कनाडा में लिबरल हुकूमत है, तो उन सब ने चीन का एक तरह से साथ दिया। कनाडा से बहुत सारे जो हैं मिलियंस मास्क भेजे गए चीन, और अब जब कनाडा को ज़रूरत है तो कनाडा के पास वो खेप मौजूद नहीं। कनाडा के कंजर्वेटिव पार्टी के एक अहम एमपी जो कंजर्वेटिव पार्टी की लीडरशिप का आगे इंतखाब भी लड़ रहे हैं, एरन ओटूल, उन्होंने एक वीडियो भी जारी किया और बहुत सारे ट्वीट्स भी दिए। उन्होंने इस वीडियो में वही बात की जो सदर ट्रंप करते हैं कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन चीन की पपेट बनी हुई है और उस पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता और ना ही चाइना पर ट्रस्ट किया जा सकता है। मैं यहाँ पर वो वीडियो क्लिप आपको दिखाता हूँ जो कंजर्वेटिव पार्टी के एमपी एरन ओटूल, जो कंजर्वेटिव पार्टी की लीडरशिप का आगे इलेक्शन भी लड़ना चाह रहे हैं, लड़ रहे हैं, तो वो क्या कहते हैं, उनका मौक़िफ़ क्या है, ये देखिए वीडियो क्लिप।
Never again can Canada be caught unprepared for national emergencies. For too long, we sent critical supply chains and the jobs that came with them overseas. We put our faith in corrupt foreign governments and incompetent global institutions. And to what end? Our economy is now in shambles, and we're scrambling for critical medical supplies. All the while, Taiwan and Israel have far fewer cases, fewer deaths, and limited economic damage. Canada can't go on like this. Our economic recovery and preparation for future challenges demands action. It's time to buy, build, and grow Canadian. Canada needs to be smarter, tougher, and more self-reliant. We need to empower Canadian workers and business. We need to be more skeptical of global institutions that take our money only to prioritize dictators and corruption over our democratic values. The Chinese regime misled the world on the early risks of the coronavirus, and now they control much of the world's supply of essential equipment and PPE. What do you think the Chinese regime will demand of us in exchange? Canada and our critical needs must come first. This can begin with a national strategic reserve of medical supplies. This can also begin with prioritizing Canadian manufacturing, Canadian energy, and Canadian farming. It's time to care less about chasing the approval of global elites and more about what will protect Canadians here at home. In the weeks and months ahead, Canada needs to be smarter and tougher. The world has changed, and so must Canada. Share this video if you're with me.
हम बातचीत कर रहे हैं कनाडा की एक अहम पेशरफ्त आज ही 28 अप्रैल को हुई। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की बातचीत हुई कनाडा के प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो के साथ और उन्होंने शुक्रिया अदा किया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। उन्होंने कहा कि जो कैनेडियंस ऑफ इंडियन ओरिजिन है, आप उनका बहुत ख्याल कर रहे हैं। और उन्होंने एक ट्वीट देते हुए कहा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने, उन्होंने कहा कि had a warm exchange with Prime Minister Justin Trudeau, thanked him for looking after Indian citizens in Canada in these difficult times. Collaborating and partnership between India and Canada is vital to fighting the pandemic, including through medical research and supply chain management. इसी बात को कनाडा में इंडिया के हाई कमिश्नर अजय बिसारिया जी ने आगे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की ट्वीट को रीट्वीट विद कमेंट करते हुए कहा कि warm conversation between strategic partners today, the Prime Ministers of India and Canada discussed closer collaboration in pandemic times, particularly taking care of each other's citizens, medical research and supply chain management. इसी ज़िम्न में प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने अपनी ट्वीट में कहा कि I spoke with Prime Minister Narendra Modi about COVID 19 today. We talked about the need for international cooperation as we work on responding to the pandemic, stabilizing our economies, developing treatments and vaccines, and more. Read a summary here. नीचे एक समरी उन्होंने लगाई हुई है। कनाडा और भारत के प्राइम मिनिस्टर्स की आपस में बातचीत जो एक क्लोज़र रिलेशनशिप है दोनों मुल्कों का, उसकी तरफ एक वाज़ेह इंडिकेशन है। ये एक बहुत ही खुश आइंद बात है। अब हम कनाडा की अगर सूरत हाल देखें तो कनाडा में भी रीओपनिंग की बातचीत हो रही है। कनाडा में मुझे याद है कि जनवरी में आ, कोई केस सामने नहीं आया था। फरवरी में एक केस पहले ब्रिटिश कोलंबिया से सामने आया और फिर जब मार्च में केसेस सामने आना शुरू हुए, मिड मार्च में शट डाउन हुआ, तो उसके बाद केसेस तेज़ी से ऊपर गए और 17 अप्रैल को जो हमने नोट किया तो कनाडा में इकतीस हज़ार छः सौ चवालीस कंफर्म केसेस थे और 1310 डेथ्स थी। फिर हम अप्रैल 24 को देखते हैं तो कंफर्म केसेस तरतालीस हज़ार आठ सौ अठासी हैं और डेथ्स तेईस सौ दो हैं। फिर 25 अप्रैल को देखते हैं तो पैंतालीस हज़ार तीन सौ चौवन हैं और डेथ्स दो हज़ार चार सौ पैंसठ हैं। और आज अप्रैल 28 को हम शाम के नौ बजे, रात के नौ बजे जब सूरत हाल देखते हैं तो यहाँ कंफर्म केसेस 49,817 हैं और डेथ्स 2,852 हैं। कनाडा में क्यूबैक और ऑन्टेरियो के जो प्रोविंसेस है सबसे ज़्यादा इफेक्ट हैं। इस वक्त की जो सूरत हाल है क्यूबैक में पच्चीस हज़ार सात सौ सत्तावन कंफर्म केसेस हैं और सोलह सौ बयासी डेथ्स हैं। जबकि अगर हम क्यूबैक की सूरत हाल को 17 अप्रैल के साथ देखें तो 14,248 कंफर्म केसेस थे और 360 डेथ्स थी और आज सोलह सौ बयासी हैं। ऑन्टेरियो में अप्रैल 17 को सात हज़ार नौ सौ तिरपन केसेस थे और आज पंद्रह हज़ार तीन सौ इक्यासी केसेस हैं। उस वक्त डेथ्स दो सौ चौहत्तर थी और आज डेथ्स रिपोर्ट की जा रही है 951। उसके बाद अल्बर्टा और ब्रिटिश कोलंबिया अफेक्टेड हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा अल्बर्टा में आज 4,850 कंफर्म केसेस हैं और डेथ्स 80 रिपोर्ट की जा रही हैं, जबकि अप्रैल 17 को दो हज़ार तीन सौ सतानवे कंफर्म केसेस थे और तब 50 डेथ्स थी। और ब्रिटिश कोलंबिया में आज दो हज़ार तिरपन केसेस हैं कंफर्म्ड और डेथ्स 105 हैं। बाकी जो कनाडा के छः सूबे हैं और नॉर्थन टेरिटरीज़ जो हैं, उनमें कुछ सूबों में चंद सौ कंफर्म केसेस हैं और नॉर्दर्न टेरिटरीज़ में एक में तो अभी तक नुनावुट में कोई भी कंफर्म केस नहीं है और डेथ्स जो हैं बाकी सूबों में टेरिटरीज़ में वो सिंगल डिजिट में या मैक्सिमम डबल डिजिट में हैं। ज़्यादा इफ़ेक्ट जो हैं यहाँ पर प्रोविंसेस और क्यूबैक, ऑन्टेरियो, ब्रिटिश कोलंबिया और अल्बर्टा के हैं। अब हम न्यूयॉर्क की सूरत हाल पर भी एक नज़र डालते हैं। न्यूयॉर्क में सूरत हाल बहुत ही गंभीर है। अमेरिका में न्यूयॉर्क स्टेट सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाली स्टेट है। न्यूयॉर्क के नंबर इस वक्त मेरे सामने जो हैं, अप्रैल 14 को वहाँ पे कंफर्म केसेस जो थे वो एक लाख पचानवे हज़ार थे और दस हज़ार से ज़्यादा डेथ्स थी। फिर अप्रैल 17 को दो लाख बाईस हज़ार कंफर्म केसेस हुए और चौदह हज़ार छः सौ छत्तीस डेथ्स थी। अप्रैल 24 को दो लाख तिरसठ हज़ार चार सौ साठ कंफर्म केसेस हुए और पंद्रह हज़ार सात सौ चालीस डेथ्स थी। अप्रैल ट्वेंटी फिफ्थ की शाम को हमने चेक किया तो दो हज़ार बयासी, अप्रैल ट्वेंटी फिफ्थ शाम को दो लाख बयासी हज़ार एक सौ तरतालीस कंफर्म केसेस थे और डेथ्स वहाँ पर रिपोर्ट की जा रही थी सोलह हज़ार छः सौ। और आज अप्रैल ट्वेंटी एट की रात नौ बजे दो लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ छियानवे कंफर्म केसेस हैं और न्यूयॉर्क स्टेट में सत्रह हज़ार तीन सौ तीन डेथ्स रिपोर्ट की जा रही हैं। सिचुएशन ये है कि न्यूयॉर्क स्टेट में सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला शहर न्यूयॉर्क है और उसके बाद सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाली रियासत न्यू जर्सी है, जो न्यूयॉर्क के साथ ही है। अब तक की सूरत हाल के मुताबिक अमेरिका में करीब एक मिलियन के करीब कंफर्म केसेस होने वाले हैं, जिनमें न्यूयॉर्क रियासत तीन लाख केसेस हैं और उनमें सत्रह हज़ार से ज़ायद डेथ्स हैं। और जब इतने कंफर्म केसेस हैं तो ये नंबर जो है डेथ्स का अनफॉर्चुनेटली और बढ़ेगा। लेकिन अगर ये कर्व फ्लैटन हो जाता है और ये नंबर नीचे आना शुरू हो जाते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि जो कोविड 19 का ये जो पहला फ़ेज़ है, इसको मैं पहला फ़ेज़ कहूँगा, ये नीचे जाना शुरू हो गया। कोविड 19 पर काबू पाने के सिलसिला में शट डाउन या लॉकडाउन ने कितना किरदार अदा किया, ये अपनी जगह बहस है, मगर अब ये बहस है कि इसको कैसे ख़त्म किया जाए। अमेरिका और कनाडा में जिस तरह की लॉकडाउन की सिचुएशन है, वो असल में शट डाउन की सिचुएशन है। यहाँ उस तरह का लॉकडाउन नहीं कि आप फ्रांस या भारत की तरह जो सूरत हाल है, घरों से बाहर नहीं निकल सकते। यहाँ पर लोग वॉक के लिए, ग्रॉसरी के लिए घरों से बाहर जा सकते हैं और ये सख्त हदायत हैं कि पाँच लोग कहीं एक जगह इकट्ठे नहीं होंगे और पार्क्स में नहीं जाएंगे। अलबत्ता वॉक भी करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग होगी। अगर सामने से कोई लोग आ रहे हैं तो आप अपना अलग से रास्ता बना लें। तमाम कारोबार बंद हैं एक्सेप्ट एसेंशियल सर्विसेज के। लिहाजा कारोबार पे दफातर में कोई नहीं जा रहा, सब घरों में रह रहे हैं। ये है सूरत हाल अमेरिका और कनाडा में, हत्ता कि न्यूयॉर्क और न्यूयॉर्क शहर इटसेल्फ जहाँ सबसे ज़्यादा ये वबा जानलेवा साबित हुई है, वहाँ पर भी इस तरह की पाबंदी कि आप साइकिलिंग के लिए नहीं आ सकते या वॉक के लिए नहीं आ सकते, वो नहीं है। लेकिन इतना खौफ व हरास है और वबा इस बुरी तरह फैली हुई है कि लोगों की अक्सरियत अपने घरों में ख़ुद ही मुक़य्यद है, लेकिन लोग मास्क पहनकर इक्का दुक्का आपको साइकिलिंग करते या वॉक करते ज़रूर नज़र आते हैं या अपने डॉग्स के साथ वॉक करते नज़र आते हैं, लेकिन वो सब अपने रिस्क पे या अपने अपने हॉटस्पॉट्स के मुताबिक कर रहे हैं। अमेरिका में बहुत सारे प्रोटेस्ट भी हुए पिछले दिनों, जिस पर सदर ट्रंप ने भी आ, कोई ज़्यादा पजीराई का इजहार नहीं किया। उन्होंने कहा कि इस तरह के प्रोटेस्ट नहीं होने चाहिए। लेकिन बहुत सारी ऐसी रियासतें जहाँ पर ये वायरस जानलेवा इस तरह साबित नहीं हुआ, वहाँ पर लोगों का कहना है कि हमें काम करने के लिए आने दिया जाए। कुछ ऐसे भी रेडिकल प्रोटेस्टर्स थे जिन्होंने कहा कि हम इस वायरस से ज़्यादा जो इकॉनमी का शट डाउन है उसको ज़्यादा जानलेवा समझते हैं। बहरहाल, जैसा कि मैंने शुरू में बातचीत शुरू करते हुए कहा कि इस वक्त दुनिया आज के रोज़ इस स्टेज पर आ चुकी है कि उन्होंने वबा का जो पहला फेज़ है उसकी तबाहकारियाँ देखी और अभी भी देख रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ वो सोच रहे हैं कि इससे कैसे बाहर आएँ और बाहर आने के साथ साथ दुनिया को ये भी अंदाज़ा है कि इस वबा के सेकंड, थर्ड, फोर्थ फेजेस भी आएंगे जब तक कोई वैक्सीन दरियाफ़्त नहीं होती, जब तक कोई मेडिसिन्स दरियाफ़्त नहीं होती। लेकिन दुनिया ये भी अब समझती है कि आखिर कब तक घरों में बंद होके बैठा जा सकता है। थोड़ी सी सूरत हाल हम भारत और सार्क कंट्रीज़ के हवाले से देखते हैं।
भारत में अगर हम वबा के फैलने का जो अमल अपनी पीक पर जब जाता हमें नज़र आता है मिड अप्रैल में, तो हम अप्रैल 17 में नंबर्स देखते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। भारत में 13,835 लोग कंफर्म केसेस थे और 452 डेथ्स थी। और अप्रैल 28 को ये नंबर डबल होकर, बल्कि डबल से भी कुछ ज़्यादा होकर 29,974 हो गए और डेथ्स 937 रिपोर्ट की जा रही हैं। भारत में महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, दिल्ली, गुजरात, राजस्थान सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाली रियासतें हैं। महाराष्ट्र में अब तक 369 डेथ्स रिपोर्ट हो चुकी हैं और 8,590 कंफर्म केसेस हैं। मध्य प्रदेश में 113 डेथ्स रिपोर्ट हो चुकी हैं और 2,368 कंफर्म केसेस हैं। दिल्ली में 3000 से ज़ायद कंफर्म केसेस हैं और 54 डेथ्स हैं और गुजरात में 3548 कंफर्म केसेस हैं और एक सौ बासठ डेथ्स रिपोर्ट की जा रही हैं। सार्क ममालिक की सूरत हाल देखें तो इंडिया में नौ सौ सैंतीस डेथ्स हैं अप्रैल 28 की शाम 9 बजे ईस्टर्न स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक। पाकिस्तान में 312 डेथ्स हैं और पाकिस्तान में जो कंफर्म केसेस हैं चौदह हज़ार छः सौ बारह हैं। अफ़गानिस्तान में कंफर्म केसेस अठारह सौ अट्ठाईस हैं और डेथ्स साठ हैं। बांग्लादेश में छः हज़ार चार सौ बासठ कंफर्म केसेस हैं और वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव डेथ्स हैं और श्रीलंका में 619 कंफर्म केसेस हैं और सात डेथ्स हैं। और मालदीव, नेपाल, भूटान तीनों कंट्रीज़ में ज़ीरो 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 डेथ्स हैं और भूटान में सेवन कंफर्म केसेस हैं, नेपाल में फिफ्टी फोर कंफर्म केसेस हैं और मालदीव में कंफर्म केसेस जंप लगा के 28 जो थे अप्रैल 17 को, आज अप्रैल 28 को 250 हो चुके हैं। व्यूअर्स, ये सिचुएशन है सार्क कंट्रीज़ की, भारत की, पाकिस्तान की और अब भारत में भी ये बहस हो रही है कि किस तरह लॉकडाउन को ईज़ आउट किया जाए और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने दो रोज़ पहले तमाम चीफ मिनिस्टर से बातचीत करते हुए इस बात का जायज़ा लिया कि जहाँ जहाँ सूरत हाल कंट्रोल में है वहाँ पर स्टेप वाइज मरहला वार चीज़ों को धीरे धीरे ईज़ आउट किया जाए और जहाँ हॉट स्पॉट्स हैं वो आ, उन पर सख्त निगरानी की जाए। अब तीन मई तक भारत में लॉकडाउन है। अब देखना ये है कि तीन मई के बाद सूरत हाल को कैसे काबू में भारत करने के ज़िम्मे में प्लानिंग करता है। व्यूअर्स, कोरोना Pandemic के सिलसिला में एक ओवरऑल जो रिव्यू था और उसके साथ साथ जो रीओपनिंग की बातें हैं वो मेरे साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
यूट्यूब पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.